A news update sponsored by RS Academy, second floor, Rama Govind Palace, Sirmaur Chauraha, Rewa.
नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आपका स्वागत है। ग्वालियर में कांग्रेस नेता ऋषभ सिंह भदौरिया ने शक में पत्नी की गोली मारकर हत्या कर दी है। जिस समय हत्या की गई, पास ही कांग्रेस नेता के दो बच्चे बेड पर सो रहे थे। पहले पत्नी और पति में विवाद हुआ। विवाद इतना ज्यादा बढ़ गया कि सनकी पति का पारा बढ़ने के बाद बेकाबू हो गया। पत्नी बचने के लिए जब बाहर की ओर भागी तो उसने सर में गोली मार दी और उसके बाद जरूरी सामान लेकर वहां से फरार हो गया है। ये सूचना ऋषभ सिंह भदौरिया के पिता ने पुलिस को दी। उसके बाद पुलिस वहां पहुंची और ये सोमवार सुबह रामनगर थाटीपुर की घटना है। पुलिस वहां मौके पर पहुंच चुकी है। उसके बाद तमाम तहकीकात की जा रही है, लेकिन पूरा मामला है शहर के थाटीपुर रामनगर निवासी ऋषभ सिंह भदौरिया कांग्रेस के का नेता था। कांग्रेस में प्रदेश स्तर पर प्रवक्ता की भी जिम्मेदारी निभा चुका है। 2 अप्रैल 2018 को ग्वालियर में हुए दंगे, जातिगत दंगे में भी उस पर एफआईआर दर्ज हुई थी। रविवार सोमवार की रात तकरीबन 3 बजे उसका पत्नी से विवाद हुआ। उसका उसे शक था कि पत्नी उससे कुछ छुपा रही थी। रात को 3 बजे इसी बात को लेकर दोनों में विवाद शुरू हुआ। विवाद इतना बढ़ गया कि कांग्रेस नेता ने चिल्लाना शुरू कर दिया। उसके बाद किसी तरह पा, पास में बच्चे सो रहे थे, बच्चे भी उठ गए। उसके बाद पत्नी जब बाहर की ओर भागी तो आंगन के पास उसने निशाना लगाकर सर में गोली मार दी, जिससे वहीं उसकी मौत हो गई, पत्नी की मौत हो गई। और उसके बाद वो वहां से जरूरी सामान लेकर फरार हो गया है। पिता ने ही पुलिस को सूचना दी और पुलिस तमाम इन्वेस्टिगेशन कर रही है। जब पुलिस मौके पर पहुंची तो स्पॉट पर कोई भी हथियार नहीं मिला, यानी कि वो हथियार लेकर भागा, जिससे पता चल सके कि किस हथियार से का उपयोग किया गया है पत्नी की हत्या में। परिजन भी कुछ नहीं बता पा रहे हैं, पर फॉरेंसिक एक्सपर्ट ने पुलिस को राय दी कि जिस तरह गोली सिर में लगी वह घाव हुआ है, इससे साफ है कि पिस्टल से गोली चलाई गई है। आरोपी का आपराधिक रिकॉर्ड भी रहा है। आरोपी ऋषभ सिंह भदौरिया का तगड़ा आपराधिक रिकॉर्ड रहा है। सन 2001 में हत्या कर चुका है। उसने बहन की हत्या की थी। इसके बाद चेतकपुरी में एक लूट में भी उसका नाम था। 2 अप्रैल 2018 को ग्वालियर के थाटीपुरा से शुरू हुई जातिगत हिंसा में भी उसके ऊपर दो मामले दर्ज हैं। और एक और खबर आ रही है कि पुलिस घटनास्थल पर पहुंची तो देखा कि आरोपी के रूम में कई बड़े-बड़े नेताओं के साथ उसके फोटो लगे हुए हैं। पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह के साथ भी उसका फोटो है, फोटो है। प्रदेश सरकार में ऊर्जा मंत्री के साथ भी उसका फोटो देखा गया है। यानी कि कांग्रेस में प्रदेश प्रवक्ता पद पर भी आरोपी रहा है। उसके बाद ये हत्या करने के बाद वहां से फरार हो गया। इसकी सूचना उसके पिता ने ही पुलिस को दी। उसके बाद पुलिस हर एंगल से इस पूरे मैटर का इन्वेस्टिगेशन कर रही है। अब देखना है कि कब तक आरोपी की गिरफ्तारी हो पाती है।
A news update sponsored by RS Academy, second floor, Rama Govind Palace, Sirmaur Chauraha, Rewa.